Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. जैसा कि हम जानते हैं, Panjab University Chandigarh odd semester के एग्ज़ाम्स ऑनलाइन कंडक्ट करने जा रही है, तो उसके लिए इंस्ट्रक्शंस आ चुकी हैं। तो इस video में मैं आपको सारी इंस्ट्रक्शंस डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी ताकि आपका कोई डाउट ना रहे। तो आपने video शुरू से लेके लास्ट तक देखनी है, सारी इंस्ट्रक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। हाँ जी, एग्ज़ाम्स जो हैं फिफ्टींथ Feb से शुरू होने जा रहे हैं, ऑनलाइन मोड से होंगे। सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स फिफ्टींथ Feb से शुरू होंगे जिन्होंने अपने एग्जामिनेशन फॉर्म दिसंबर 2020 के लिए फिल किए हैं। ठीक है, अब है कि किस सेमेस्टर के एग्ज़ाम्स फिफ्टींथ Feb से शुरू होंगे। जो थर्ड, फिफ्थ, सेवन्थ और नाइन्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनके Online Exams fifteenth February to 2021 से शुरू होंगे। इसमें कौन से स्टूडेंट्स आएंगे? जो Regular, reappear, improvement of performance, additional and deficient subject, USOL और Private Students हैं। ठीक है, वो स्टूडेंट जो फर्स्ट सेमेस्टर्स के हैं, चाहे वो Regular है, Reappear है, इंप्रूवमेंट ऑफ परफॉर्मेंस है, एडिशनल है, डेफिशिएंट सब्जेक्ट्स के हैं, यूसोल के हैं, Private है, चाहे वो इनमें से किसी भी कैटेगरी के हैं, बट वो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं तो उनके exam second week of March 2021 से स्टार्ट होंगे। हाँ जी, नेक्स्ट सेकंड Instruction ये है कि आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करना है। अगर आप Regular स्टूडेंट हो तो आप कॉलेज से लोगे, अगर डिपार्टमेंट के स्टूडेंट हो तो डिपार्टमेंट से लोगे, रीजनल सेंटर के स्टूडेंट रीजनल सेंटर से अपना एडमिट कार्ड 8 फरवरी से ले सकते हैं। ठीक है, जो Private Students हैं या जो सोल के स्टूडेंट्स हैं वो अपना एडमिट कार्ड UG PG website से डाउनलोड करवा सकते हैं। ठीक है, कब? With effect from eighth February, 8 फरवरी से ही आप लोग भी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। अगर किसी स्टूडेंट को अपना पासवर्ड याद नहीं है तो वो वेबसाइट पे ये सारी डिटेल्स फिल करेंगे। अगर उनकी डिटेल्स बिल्कुल सही होंगी तो वहाँ पे आएगा एडमिट कार्ड लिंक। ठीक है, तो वहाँ पे आपने एडमिट कार्ड को क्लिक, अ, क्लिक करना है। क्लिक करने पे आपका जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। इवन then आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग इन दो साइट्स पे क्या कर सकते हो, मेल कर सकते हो।
हाँ जी, थर्ड Instruction है कि आपकी डेट शीट, डेट शीट जो है आपको इस साइट पे अवेलेबल होगी। ठीक है जी। इसके अलावा टाइम टू टाइम कोई चेंज आता है, कोई नई अनाउंसमेंट आती है, उसके लिए आपने इस साइट पे नोटिस बोर्ड को असेस करना है। मींस एक बार डेट शीट देख के आपने उसको मतलब कि बैठना नहीं है, आपने टाइम टू टाइम उसे असेस करना है कि कोई चेंज तो नहीं आया। ठीक है जी। जब आप लोगों ने डेट शीट देखनी है तो डेट शीट के साथ ही वहाँ पे टाइम स्लॉट लिखा होगा। तो दो टाइम स्लॉट हैं, एक है मॉर्निंग का 9:30 टू 12:30, दूसरा इवनिंग का 1:30 टू 4:30 पी एम। ठीक है, इसके अलावा यूनिवर्सिटी चाहे तो कोई नया स्लॉट भी टाइम स्लॉट जो है क्रिएट कर सकती है। ठीक है, इसके लिए आपको time to time date sheet जो है देखनी होगी। हाँ जी, जो क्वेश्चन पेपर आपको ये दो साइट्स हैं, UG exam dot P U Chandigarh dot A C dot in और PG exam dot P U Chandigarh dot A C dot in, इन दोनों साइट्स पे अवेलेबल होगा। इसको लिए आपको अपनी आईडी पे लॉगिन की भी ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करना स्टूडेंट की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसके लिए कॉलेज रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। It means कि कॉलेज आपको जो क्वेश्चन पेपर है फॉरवर्ड नहीं करेगा, जैसा कि जो लास्ट एग्ज़ाम्स में हुआ था। ठीक है, अब जो क्वेश्चन पेपर अवेलेबल होंगे तो अकॉर्डिंग टू टाइम स्लॉट्स हैं, जो मॉर्निंग का टाइम स्लॉट्स हैं उसके क्वेश्चन पेपर 9:10 पे आपको अवेलेबल होंगे। ठीक है, 9:30 उसका टाइम है पेपर शुरू करने का, तो 9:10 पे आपको क्वेश्चन पेपर जो है डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, और 12:30 पे डीएक्टिवेट होगा, यानी 12:30 के बाद क्वेश्चन पेपर आपको नहीं मिलेगा। और जो इवनिंग टाइम स्लॉट है 1:30 टू 4:30, उसका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने का टाइम है 1:10, यानी 20 मिनट्स बिफोर द पेपर, 20 मिनट पहले आप जो है क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हो। और जो डीएक्टिवेट का टाइम है दैट इज़ 4:30, उसके बाद क्वेश्चन पेपर, अ, डीएक्टिवेट हो जाएगा। ठीक है, टाइम स्लॉट हमने पहले भी किया कि अगर, अ, किसी और टाइम स्लॉट की ज़रूरत हुई तो university time to time create कर सकती है। जो क्वेश्चन पेपर में इंस्ट्रक्शंस दी होंगी आपने उन्हीं को फॉलो करना है, इसके अलावा आपको कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी जाएगी। ड्यूरेशन ऑफ द पेपर, वो जो क्वेश्चन पेपर में लिखी होगी उतनी ड्यूरेशन में ही आपने पेपर करना है। मीन्स टाइम कितना होगा वो भी क्वेश्चन पेपर पे मेंशन्ड होगा। कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं ये भी क्वेश्चन पेपर में मेंशन किया जाएगा। उसी इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग आपने क्वेश्चन पेपर क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं।
हाँ जी, आपने आंसर शीट कितनी यूज़ करनी है? अगर अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हो, यानी कि आप बीए, बीकॉम, बीसीए के स्टूडेंट्स हो, देन आपने 20 number of sheets 20 A four size की शीट्स यूज़ करनी है। अगर आप PG स्टूडेंट्स हो, यानी एमए कर रहे हो, देन आपने 24 नंबर ऑफ शीट्स कितनी, 24 ए फोर साइज़ की शीट्स यूज़ करनी है। जो आपने शीट्स यूज़ करनी है उसकी आपने सिर्फ एक ही साइड यूज़ करनी है for writing the answer. Back side जो है वो ब्लैंक रहेगी, खाली रहेगी। ठीक है, तो जो जो भी क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करने हैं वो प्रिसाइज करने, मींस जितनी शीट्स आपको अलॉट की गई हैं उन्हीं शीट्स में आपने क्वेश्चन पेपर कंप्लीट करना है। जो आंसर शीट होगी उसके फर्स्ट पेज पे क्या क्या लिखना है आपने। सबसे पहले आपने रोल नंबर लिखना है, रोल नंबर पहले फिगर्स में देन वर्ड्स में लिखना है, name of the student, then class, semester कौन सा है, name of the paper, subject code वो जो क्वेश्चन पेपर पे मेंशन होगा, एग्ज़ाम कोड क्या है आपका, total number of pages written भी लिखना है, कितने पेजेस आपने अटेम्प्ट किए हैं, डेट ऑफ Exams लिखनी है और अंडरटेकिंग देनी है। ये अंडरटेकिंग सिर्फ कॉलेज के स्टूडेंट्स, डिपार्टमेंट्स के और रीजनल सेंटर के स्टूडेंट्स ही देंगे। ठीक है, अंडरटेकिंग में उन्होंने मेंशन करना है कि वो आंसर शीट किस मोड से दे रहे हैं, ऑनलाइन दे रहे हैं या हार्ड कॉपी दे रहे हैं, मतलब वो दोनों में से एक ही मोड यूज़ करेंगे और वो मोड यहाँ पे मेंशन करेंगे। अगर आप ऑनलाइन जो है आंसर शीट सबमिट करवा रहे हो फिर आप ऑफलाइन नहीं करवाओगे, हार्ड कॉपी जमा नहीं करवाओगे कॉलेज में। ठीक है, अगर आप हार्ड कॉपी जमा करवा रहे हो देन आप ऑनलाइन मोड से नहीं करोगे। और जो आंसर शीट जिस जिस मोड में भी आप सबमिट करते हो, जो यहाँ पे मेंशन किया होगा उसी मोड की आंसर शीट ही इवैल्यूएट की जाएगी, चेक की जाएगी। अगर आपने यहाँ पे हार्ड कॉपी लिखी है तो हार्ड कॉपी ही चेक होगी, देन ऑनलाइन कॉपी चेक नहीं होगी। और यहाँ पे स्टूडेंट्स के सिग्नेचर होंगे। जो आपने पेपर अटेम्प्ट करना है वो आपने ब्लू बॉल पॉइंट पेन से करना है। ठीक है जी। हाँ जी, जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं वो चाहें तो ईमेल कर सकते हैं। ईमेल जो करनी है वो आईडी आपको कॉलेज डिपार्टमेंट या रीजनल सेंटर प्रोवाइड करेगा। ठीक है, तो आपने जो भी आंसर शीट सबमिट करवानी है एक ही तरीके से कर सकते हैं, या आप ऑनलाइन मोड से कर सकते हैं या आप हार्ड कॉपी सबमिट करवा सकते हैं। तो आप हार्ड कॉपी कॉलेज में भी सबमिट करवा सकते हो। ठीक है, दोनों मेथड यूज़ नहीं करने। तो अगर आपने फिजिकल मोड में आंसर शीट सबमिट करवानी है तो आप मॉर्निंग स्लॉट के हो तो आप तीन बजे तक करवा सकते हो। अगर आप इवनिंग स्लॉट में पेपर दे रहे हो तो आप शाम सात बजे तक आंसर शीट सबमिट करवा सकते हो। अगर आपने ऑनलाइन मोड ऑप्ट किया है तो एग्ज़ाम ख़त्म होने के 90 मिनट्स के अंदर अंदर आपको क्या करना होगा, अपनी सबमिशन करवानी होगी। ठीक है, 90 मिनट्स का मतलब है कि अगर 12:30 पे एग्ज़ाम ख़त्म हो रहा है तो आपने 2 पीएम तक, 2 बजे तक जो है आंसर शीट सबमिट करवानी है ऑनलाइन मोड से। हाँ जी, Private Students के लिए बहुत इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं। सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस मॉर्निंग स्लॉट की। जो Private और यूसोल स्टूडेंट्स हैं, मॉर्निंग स्लॉट के स्टूडेंट्स हैं, वो अपनी आंसर शीट स्पीड पोस्ट और रजिस्टर्ड पोस्ट से, ठीक है, स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट से 3 बजे तक जमा करवाएंगे। ठीक है, Uploading of answer sheet is not allowed. यहाँ पे आपने आंसर शीट को अपलोड बिल्कुल भी नहीं करना। आपने क्या करना है, स्पीड पोस्ट करनी है या रजिस्टर्ड पोस्ट करनी है। उसके लिए एड्रेस क्या होगा, उसका एड्रेस है deputy registrar secrecy, Aruna Ranjit Chandra hall, Panjab University, sector 14, Chandigarh, UT pin code दिया हुआ है। ठीक है, तो जो मॉर्निंग स्लॉट के यूसोल के स्टूडेंट्स हैं, आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने अपना, अपनी आंसर शीट 3 बजे तक स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट से आ, क्या करनी है, सबमिट करवानी है। जो इवनिंग स्लॉट के स्टूडेंट्स हैं, यूसोल और Private Students हैं, उनके लिए इंस्ट्रक्शंस क्या है, उन्होंने अपनी आंसर शीट इस वेबसाइट पे क्या करनी है, अपलोड करनी है विद इन नेक्स्ट 90 मिनट्स। ठीक है, 90 मिनट्स के अंदर अंदर। हाँ जी, आप लोगों का जो टाइम स्लॉट है वो 1:30 टू 4:30 पीएम है। तो 90 मिनट्स का मतलब है कि 6 पीएम तक आप लोगों ने अपनी आंसर शीट को अपलोड करना है। ठीक है, तो इसके लिए आप लोग क्या करोगे, एक पीडीएफ तैयार करोगे और फर्स्ट पेज पे एडमिट कार्ड लगा के और जितनी भी आपने शीट्स, जितने पेजेस यूज़ किए उन पे पेज नंबर मेंशन करना ज़रूरी है। ठीक है, और उसके लिए फिर आप उसको अपलोड करोगे, कहाँ पे, इन दो साइट्स पे करोगे। ठीक है, तो अपलोड कैसे करनी, इसकी वीडियो भी हम आप जो है अपलोड करेंगे। ठीक है, हाँ जी, आपने ऑनलाइन तो सबमिट करवा दी, अगले दिन, ठीक है, जिस दिन आपका एग्ज़ाम्स है उसके अगले दिन पोस्ट ऑफिस खुलने के 2 घंटे के अंदर अंदर आपने हार्ड कॉपी जो है आंसर शीट की उसे भी क्या करना है, सबमिट करवाना है। कहाँ पे सबमिट करवाना है वो आपने यही एड्रेस जो है यूनिवर्सिटी का, यहाँ पे आपने हार्ड कॉपी भी सबमिट करवानी है। उस दिन तो नहीं करवा सकते आप, नेक्स्ट डे ठीक है, पोस्ट ऑफिस खुलने के दो घंटे के अंदर अंदर हार्ड कॉपी सबमिट करवाओगे। यानी कि जो इवनिंग के स्टूडेंट्स हैं वो पहले ऑनलाइन मोड से सबमिट करवाएंगे और अगले दिन उसकी हार्ड कॉपी भी सबमिट करवाएंगे। कैसे? स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट से। जब आप ऑनलाइन आंसर शीट सबमिट करवा रहे हो, Private स्टूडेंट्स के लिए है, तो वो एक अंडरटेकिंग देंगे। अंडरटेकिंग में लिखेंगे जो इवनिंग स्लॉट के स्टूडेंट्स हैं कि मैंने अपनी आंसर शीट सील कर दी है और मैं next day within two hours क्या करूँगा, उसे पोस्ट कर दूंगा। ठीक है, और मैं उसी आंसर शीट को पोस्ट करूँगा जो मैंने पोर्टल पे अपलोड की है। अगर मेरी ऑनलाइन मोड की आंसर शीट और फिजिकल आंसर शीट में कोई भी डिफरेंस आता है, ठीक है, तो मेरी इवैल्यूएशन को रिजेक्ट कर दिया जाए। I have no objection to this in future. भी अगर दोनों में डिफरेंस है और मेरी आंसर शीट रिजेक्ट होती है तो मुझे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। तो यहाँ पे वो क्या करेंगे, अंडरटेकिंग देंगे। कौन देगा? Private स्टूडेंट्स और यूसोल स्टूडेंट्स देंगे। कौन से? जो इवनिंग स्लॉट के स्टूडेंट्स हैं। ठीक है जी। हाँ जी, एक बहुत इम्पॉर्टेंट Instruction जो है वो यूसोल Private स्टूडेंट्स के लिए और it is also recommended for the regular students कि जब भी आपने आंसर शीट अगर आपने पोस्ट कर भी दी है, इवन then आप अपनी आंसर शीट की पीडीएफ तैयार करोगे और अपनी ईमेल आईडी पे, खुद अपनी ईमेल आईडी पे उसे ईमेल करोगे। क्यों? ये जो आपने ईमेल करनी है, पहली बात तो ये मैंडेटरी है, मींस करनी करनी है और within 90 minutes after completion of exams करनी है। तो अगर आपकी सबमिशन में कोई डिस्क्रिपेंसी आती है, मींस बाय चांस आपकी आंसर शीट वहाँ पे नहीं पहुँच पाती, देन आपसे वो ईमेल मंगवाई जाएगी और उस ईमेल में टाइम जो है उसको नोट किया जाएगा कि क्या वो उसी दिन विद इन 90 डेज आपने अपने आप को मेल की हुई है, समझ के, तो उसको टाइम स्टैम्प्ड ईमेल वो देखी जाएगी और उसके बाद मीन्स उसको चेक भी किया जाएगा। चेक क्या करना है कि वो जो ईमेल है उसका डेट क्या है और उसका टाइम बिल्कुल सही है, मीन्स आपने उसी दिन ईमेल की अपने आप को जिस दिन आपका एग्ज़ाम था। हाँ जी, जितनी भी आंसर शीट्स अपलोड की गई हैं पोर्टल पर, ठीक है, जो इवनिंग स्लॉट के स्टूडेंट्स हैं उनकी जितनी भी आंसर शीट्स अपलोड की गई हैं उनको क्रॉस वेरीफाई किया जाएगा हार्ड कॉपी के साथ। अगर वहाँ पे कोई भी अल्ट्रेशन है तो उसकी जो इवैल्यूएशन है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यानी कि अगर हार्ड कॉपी और जो आपने ऑनलाइन सॉफ्ट कॉपी सबमिट करवाई है दोनों में कोई अल्ट्रेशन है तो उस केस में इवैल्यूएशन रिजेक्ट हो जाएगी। इसलिए आपने करना क्या है कि जो सॉफ्ट कॉपी आपने पोर्टल पे डाली है, ठीक है, अपलोड की है, उस उसी के मतलब हार्ड कॉपी आप अगले दिन रजिस्टर्ड पोस्ट से या स्पीड पोस्ट से भेजोगे। हाँ जी, टाइम टू टाइम कोई भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आती है तो वो Panjab University के नोटिस बोर्ड पे अपलोड की जाएगी और वही इन्फॉर्मेशन जो है ऑथेंटिक होगी, ठीक है। इसके अलावा ये जो ऑनलाइन एग्जामिनेशंस है इनकी रीचेकिंग और रीवैल्यूएशन नहीं होगी, ठीक है जी। तो जो विजुअली इम्पेयर्ड और डिसेबल्ड स्टूडेंट्स हैं वो अपने लिए असिस्टेंस रख सकते हैं as per the university rules. इसके लिए सेपरेट परमिशन की ज़रूरत नहीं है, ठीक है जी। तो ये तो थी Instruction जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए Panjab University Chandigarh से प्रोवाइड की गई हैं। तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन फिफ्टींथ Feb से शुरू होने जा रहे हैं, ठीक है। video अच्छी लगी video को Like करें, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा share करें। Thank you.